हाई दोस्तों आज मैं बताने वाला हूँ MPL गेम में रनन नमबर वन का मैं गेम का ट्रीक पे ट्रीक बताने वाला हूँ और इस से पहले अनिल टेक के चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बेल आके घंटी को प्रेस करना जिस से आने वाला हर नोटिपिकेशन आपके पास आता रहेगा और एक मेरा और चैनल है टेकी अनिल गेमर के नाम से इसमें मैं बनाता हूँ फणनी गेम के साथ मैं फणनी वीडियो बनाता हूँ इस चैनल का लिंग मैं डिस्क्रीप्शन में डाल दिया हूँ आप जाकर देख सकते हैं अगर हम इस गेम को पैसे के लिए खेनना चाहते हैं तो हमें कोईन पर ध्यान नहीं देना है क्योंकि हम इसकोर बढ़ाना चाहते हैं और हम ऐसी टाइम पास के लिए खेर रहें तो हम इस गेम का कोईन हर चीज ले सकते हैं चुम्मक भी ले सकते हैं, राकेट भी ले सकते हैं, इसमें कोई दिख्कत नहीं अगर हम पैसे के लिए खेर रहे थे हमें, महातरा अपना स्कोर देखना है कॉयन नहीं देखना है, क्उयन देखने से हम ज़्यादा इसको नहीं बना पाते है तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब देख सकते हमारे सामने जो क्वाइन है इसको नहीं लेना है हमें चनना है अपने जो रास्ता है और इसको बढ़ाना है इसी दिसा में हमें चनना है इस क्वाइन के पीछे हमें नहीं जाना है क्यों कभी-कभी ऐसा होता है मातर क्वाइन मिलेगा और इसको नहीं मिलेगा इसलिए इस चुम्मक को नहीं लेना है और एक करण और है दोस्तो इसको मैं बताने वाला हमालो हम इस चुम्मक को ले लेते हैं और हमारे राइड साइट लेप्ट साइट और उपर तरफ क्वाइन काफी सार है तो एक साथ होने लगता है क्वाइन काफी जादा बढ़ जाता है जिससे हम भग रहे हम इस गेम को खेर रहे हैं तो यह हेक करने लगता है और सामने दीख रहा है इसमें हम टकराने का चांस काफी जादा बढ़ जाता है इस करें इस क्वाइन को नहीं लेना है क्योंकि हेक कर लेता है और इसमे जाकर हम टकरा सकते हैं जब हमारे गेम में ऐसा आता है था हमें नीचे तरफ से नहीं जाना है क्योंकि नीचे तरफ से जाने पर हमें सामने जाकर जश्ट और उछनना पड़ता है इसलिए हमें नीचे तरफ से नहीं जाना है क्योंकि नीचे तरफ से जाने पर उछनने के नीचे तरफ से नहीं जाना है तो आप देख सकते हैं मैं नीचे तरफ से गया था तो कितना धिक्कत आया इसलिए हमें उपर तरफ से जम करकर यहां से एक जम और करेंगे तभी हमको सरल पड़ेगा जब हमें यह जगा आ जाते हैं दोस्तों खेलते समय यह जगा आते हैं तो ह इसके सामने में जस्ट हमें नीचे तरफ से जाना है क्योंकि हम नीचे से जाएंगे तो इसमें टकराने का चांस बढ़ जाता है इसकारन हमें नीचे तरफ से नहीं जाना है यहां से जम करना है और इसके बाद जस्ट नीचे तरफ से जाना है और इसका चौंथा ट्रिक और है दोस्तो हमें उपर तरफ आपको उपर तरफ कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है लेकिन मैं वीडो को मतलब इमेज को तुरफ पास करके देखाता हूं दोस्तो आपको एक इमेज देखाऊंगा जिससे आपको पता चल जाएगा चौँथा ट्रीक क्या है दोस्तो इसको समझना है कि हमारे सामने कोईन दिखाई दे रहा है इस कोईन को समझना है इसके बाद जस्ट गड़ा भी आ सकता है और घास भी आ सकता है इससे हमें जम करना है क्योंकि अचानक से आता है इसलिए इस coin को समझना है हमें थोड़ा और pass करके देखा दिता हूँ अब देख सकते हैं में pass करके देखा दिये हो और इससे आपको बचना है क्योंकि इसके बार गड़ा भी आ सकता है यहाँ पास हमें समझ लेना है कि हमें नीचे तरफ से नहीं जाना है क्योंकि हम नीचे तरफ से जाएंगे डारेक्ट यहाँ पास से हम फिर उठेंगे इसके बाद फिर नीचे से जाएंगे तो हमें टक्राने का चांच ज़्यादा रहता है इसलिए हमें यहां से जम करके जाना है और डायेक्ट यहां पास हमें नीचे तरब से जाना है यहां से हमें अराम से मुड जाना है और मुनने के बाद जस्ट हमें सोच लेना है कि इसके बाद क्या आने वाला है हमारे सामने यहां से मैं जल्दी से मूड़ा हूँ और मेरे सामने आ जाता है एक और जिससे आपको मैं देखा देता हूँ अपनी इमेज में मुनने के बाद अचानक से आता है दोस्तो तो आपको इससे बचना है और नीचे तरफ से चले जाना है आपको उपर तरफ जम नहीं करना है क्योंकि इसमें टकराने का चांस रहता है आप देख सकते हो दोस्तो जब यहां से हम नीचे तरफ से जाएंगे तो हमारे सामने कोईन दिखाई दे रहा है उपर तरफ इसको फोकस करना है दोस्तो इस rocket को लेने के बाद एक ही फायदा होता है आप race में जाने लगेंगे medium race में जाने लगेंगे और आपका score जल्दी से बढ़ेगा उसका एक ही फायदा होता है इस rocket का जब ये वाला सीन आ जाता है दोस्तों ये वाला जब चीतर आ जाता है हमारे सामने गेम खेलते समय तो हमें मोबाइल को सीधा करना है लेप्ट राइट नहीं करना है क्योंकि हम तीरचा होने पर इसमें टकरा सकते हैं इसलिए हमें मोबाइल को सीधा ही पकड़ना है तो दोस्तो इस 2X से आप कैसे बस सकते हैं इसके बारे मैं बता देता हूं कि आपको कैसे बचना है अगले image में आपको देखा देता हूं तो दोस्तो हमें नीचे तरफ इस्ट्रोल कर देना है तभी हम 2X से बस सकते हैं इसका एकी benefit होता है हम जब 2X XL लेते हैं, तो हमारा जो RAY से काफी ज़्यादा बड़ जाता है, जिससे हम तकराने का चांच ज़्यादा रहते हैं, हम समहान नहीं पाते हैं और जापर तकरा जाते हैं, तो इसका एकी मतलब होता है दोस्तों इसके अंदर जाने पर एकी फायदा होता है हम मोबाइल को छोड़े नीचे और थोड़ा से रिलेक्स हो जाए इसके बाद फिर मोबाइल को पकल लेते क्योंकि इसके अंदर जाने पर ये हम कंट्रोल नहीं करते हैं मात्र इसको हम इधर से left से right तरफ कर सकते हैं एक ही control हो सकता है और इसको हम उपा नीचे नहीं कर सकते हैं दोस्तों दोनों तरफ जब गढधा आता है था हमें कैसे बचना है आज मैं इसे के बारे में बताने वाला हूँ जब हमें दोनों तरफ गड़ा आता है था हमें राइड से लेप्ट तरफ नहीं करना है हमें बीचो बीच रहना है तब हम इससे लिकल जाएंगे लेप्ट से राइड तरफ करेंगे तो हम मर सकते हैं इसलिए हमें नहीं करना है तो इस टू एक सा के मतलब मैं पहले ही बता दि तो हमें समाज लेना है कि हमें राइड तरफ मुनने वाले हैं दोस्तों यहाँ पास एक चीज और है इसको देखना है जो मोड दिखाई दे रहा है इसको ही देखना है क्योंकि यहाँ पास देखने से हमें पता चल जाएगा कि यह हम राइड तरफ मुनने वाले हैं धूर से ही देखना है हमें जब ऐसा आजाता है आपको घबराने का कोई जर्वत नहीं है आपको बीच में ही देना है आपको टज भी नहीं होगा आप अराम से जा सकते हैं इसमें कोई भी प्रावल्लम नहीं है दोस्तों इस हाट को लेने से आपको एक नुकसान हो सकता है लेकिन इसका फायदा भी हो सकता है कि जब हम इसको लेते हैं थम दिखाए नहीं देते हैं और ये आप याप दाउने लगता है तो इसके एक नुकसान हो सकता है क्योंकि जब अचानक हम गड़े में आ सकते हैं अचानक हम दिखने लगें तो जाड़ेक गड़ा में हम जा सकते हैं इसको नहीं लेना है क्योंकि दोस्तो ये फायदेक साथ नुकसान भी कर सकते हैं लिए हम को इसको नहीं लेना है दोस्तो यह जगा जब हम आ जाते हैं एक चीज को फोकस करना है जो हमारे सामने दिख रहे है आग ज़र रहा है आप देख सकते हैं यहाँ पास आग ज़र रहा है इसके बाद अगर दो गढ़्धे आते था हमें प्रोब्लम हो सकते हैं और कभी-कभी एक गढ़्धे में हम उतकर बाहर भी निकल जाते हैं इससे कोई भी प्रोब्लम नहीं होता लेकिन दो गढ़्धे आते हैं था हमें टैमिंग के साथ चनना पड़ता है तो दोस्तो आप देख सकते हैं फिर से आ गया है एक गढ़्धा आया है और गढ़्धा के बाद एक मंदिर भी आया है आप देख सकते हैं जोपड़ी सा है दोस्तो तो इसको हमें समझ लेना है कि हमें राइट तरफ मुनना है क्योंकि इसके पहले में बताया था कि एक आग जर रहा था तो हमें लेप्ट तरफ मुनना था तो इसको समझ लेना है दोस्तों हमारे सामने दो गढ़्धा आ गया है आप देख सकते हैं यह फर्स्ट और दूसरा सेकेंड यहां पास हमें टाइमिंग के साथ उछना पड़ता है तो हमें कोई दिखाई दे रहा है यहीं से हमें जम करना है क्यूंकि हम यहां से जम करेंगे डाइट गढ़्धे के स सब्सक्राइब करते हैं जाते हैं धुर्फं में पहले बताया था कि इस आपको फोकस करना है क्या जब भी इस आपको फोकस करो गうत